Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है कि उनके late night thoughts आपके बारे में किस तरीके के हैं। तो ये एक एडल्ट reading है, 18 प्लस reading है। अगर आप 18 प्लस नहीं हैं तो आप इस reading को ना देखें। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप इस ट्रिपल सिक्स से चूज़ कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज़ कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस ट्रिपल टू से चूज़ कर सकते हैं या फिर जो है आप अपने बर्थडे मंथ से भी चूज़ कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने ट्रिपल सिक्स को चूज़ किया है या फिर जो है आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं उनके late night thoughts आपके बारे में क्या हैं। आ रहा है माइंड, अंडरस्टैंडिंग, अलोननेस, राइपनेस और लास्ट है फाइटिंग। ओके, तो यहाँ पर मैं क्लियरली आपसे ये कह सकती हूँ कार्ड्स को देख के, एनर्जी को देखकर कि ये आपके एक्स हैं, ठीक है। और अगर आपका ऐसा कुछ नहीं रहा है तो कोई ऐसा पर्सन है, टॉक्सिक फ्रेंड हो सकता है, कोई रिलेटिव हो सकता है जिससे आपका लड़ाई झगड़ा हुआ है, ठीक है। अब वो वर्बली लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है, हाथापाई भी हो सकती है, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग रेजोनेट करेगा, ठीक है। तो वो चीज़ जो है आपकी, मतलब ये जो पर्सन है वो आपको सोचते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे ज़्यादातर मेजॉरिटी ऑफ लोगों के लिए एक्स की सिचुएशन ही आ रही है। लेकिन उसके अलावा भी अगर आपके वो पर्सन हैं, आ, मतलब जान पहचान में है या फ्रेंड थे या फिर कोई रिलेटिव थे, तो वो पर्सन भी आपको सोचते हैं जिससे आपका कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ है, फाइटिंग हुई है। अब किसी भी कारण से वो फाइटिंग हो सकती है, यहाँ पे कारण जो है वो आ, पूरी तरीके से नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन जो भी लड़ाई झगड़ा हुआ है उसकी वजह से वो आपको याद करते हैं, मिस भी करते हैं और उस चीज़ को बार-बार रिपीट भी करते हैं अपने दिमाग में। तो पहला कार्ड ही मिस माइंड आया है। अगर एक्स के पर्सपेक्टिव से लेकर चले तो वो आपके लिए जो उनके late night thoughts हैं वो इसी तरीके के हैं कि वो आपको बार-बार ऑब्सेसिवली सोचते रहते हैं। जब से लड़ाई हुई होगी या जब से भी आप लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा तब से जो है उन्होंने आपको सोचना नहीं छोड़ा है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे नज़र आ रही है मुझे कि ऐसा नहीं है कि वो आपको भूल गए हैं या आपको ऐसा लग रहा है कि वो आपको भूल गए हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बेशक हो सकता है वो शो ना करें, अगर आप उन्हें सोशल मीडिया पे देखते हैं या कहीं और देखते हैं तो वो उनकी लाइफ बहुत हैपनिंग लग रही है, लेकिन एक्चुअली में वो लाइफ हैपनिंग नहीं है। उनके माइंड में जो है वो कियोस या कह सकते हैं लड़ाई झगड़ा या कह सकते हैं कि एक फॉगीनेस है, क्लैरिटी नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है अंडरस्टैंडिंग आई है। तो अंडरस्टैंडिंग जो है वो इसी तरीके की चीज़ है कि ये जो लड़ाई झगड़ा हुआ है और जिस वजह से भी हुआ हो, सबके अलग-अलग कारण, कारण होंगे, तो उनको उस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग आ गई है कि एक्चुअली में ये हुआ क्यों है।
गलती मेरी है या इस चीज़ की गलती है या इस वजह से हुआ है या क्या सर्कमस्टांसेस रहे हैं, तो ऐसी चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है अलोननेस। तो अलोननेस जो है वो एक आइसोलेशन का कार्ड मुझे दिखा रहा है कि उन्हें लोनलीनेस आपके बिना फील होती है। आपके ये एक्स हैं तो आपके बिना वो लोनलीनेस फील करते हैं। और अगर आपके ये फ्रेंड हैं, कोई टॉक्सिक फ्रेंड रहे होंगे, तो वो भी पर्सन जो है वो अकेलापन महसूस करते हैं कि आपने अपनी एनर्जी को शिफ्ट कर लिया है, आपने अपनी एनर्जी को उनकी ज़िंदगी से निकाल लिया है, जिसकी वजह से उनको कुछ प्रॉब्लम, मेंटल प्रॉब्लम जो है, फिजिकल तो नहीं, लेकिन जो एंजाइटी है या डिप्रेशन है, उन्होंने देखा है या महसूस किया है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन, नाइन ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है, तो राइपनेस है। तो उन्होंने ये सोचा कि मैंने बेफालतू में कोई आ, कह सकते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर लिया, जो कि बात इतनी बड़ी नहीं थी, उसके बावजूद जो है आप अच्छा कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी इंडिपेंडेंट एनर्जी को दिखाती है, आप अच्छे से पैसा कमा पा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, पीसफुलनेस है। यहाँ पे रेनबो के कलर्स मुझे दिख रहे हैं, तो खुशी है, इनर पीस है, फ्रूट्स आ रहे हैं आपके पास, तो जो कि वेल्थ को दिखाता है। तो उसका जो कियोस हुआ है या आपको आ, उन्होंने मतलब कुछ बिट्रे किया हो या लड़ाई झगड़ा हुआ है या जो भी काम हुआ है, उस पर उस चीज़ का आप पे ज़्यादा असर नहीं है, उन पे ज़्यादा असर है। इस तरीके की चीज़ दिख रही है। और वो भी ये सोचते हैं कि वो ज़्यादा स्टक फील कर रहे हैं, आप जो है अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन हो चुके हैं और आप अपनी ज़िंदगी अच्छी तरीके से जी रहे हैं, ऐसी चीज़ नज़र आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है फाइटिंग आई, फाइव ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी है। तो यहाँ पे जो फाइटिंग हुई है वो बहुत अच्छी तरीके से इस तरीके की हुई है कि अपने आप को जिताने के लिए किसी भी लेवल पे गिर जाना, इस तरीके की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। अब क्या हुआ है, कैसे हुआ है, ये आप अपनी सिचुएशन जो है वो जानते होंगे। ये एक general reading है तो सभी लोगों के लिए अलग-अलग सिचुएशन रही होगी, लेकिन यहाँ पे मुझे कुछ लोगों के लिए लग रहा है, फ्रैक्शन ऑफ लोगों के लिए लग रहा है कि हाथापाई भी हुई है, जिसकी वजह से आप लोगों के बीच में, अब आप दोनों के बीच में हाथापाई हुई या किसी और की पिटाई हो गई हो, जिसकी वजह से इस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो गया है और ऐसा बैरियर लग गया है कि ज़िंदगी भर जो है आप दोनों एक दूसरे के पास नहीं आ पाएंगे या आना चाहें भी तब भी जो है नहीं आ पाएंगे। तो ये एनर्जी जो है वो साफ-साफ ये बता रही है कि आप लोगों के बीच में एक प्रॉपर नो कॉन्टैक्ट वाली सिचुएशन है और प्रॉपरली जो है आप एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करेंगे। चलिए देखते हैं सेंशुअल कार्ड्स। हाई प्रीस्टेस, तो हाई प्रीस्टेस जो है वो मिस्टीरियसनेस को दिखाती है। आपने टोटल कट ऑफ कर लिया है, आपने उनके साथ बातचीत बंद कर दी है और उनसे रिलेटेड और भी जो लोग थे उनसे भी बातचीत बंद कर दी है। नेक्स्ट देख लेते हैं knave of wands, six of wands, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, हाँ ये आपके एक्स ही हैं ज़्यादातर सिचुएशन में। और नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ चैलिसेस। तो यहाँ पर जो मुझे रोमांटिक सिचुएशन जो आप लोगों के बीच में रही होगी पास्ट में, उसको वो याद करते हैं। लेकिन जो भी कियोस हुआ है, जिसकी वजह से भी हुआ हो, चाहे इंटरफेयर किया है दोस्तों ने, आ, किसी और व्यक्ति ने, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्थिति जो है वो ख़राब हो गई है। तो पहला कार्ड जो सेंशुअल कार्ड आया है वो हाई प्रीस्टेस का कार्ड आया है, पाइसिस एनर्जी को दिखाता है, मिस्टीरियसनेस है, सीक्रेटिवनेस है, आपने पूरी तरीके से कट ऑफ कर दिया है और आपके बारे में किसी को भी कोई इंफॉर्मेशन सही तरीके से नहीं मिल पा रही है। लेकिन वो जो है पुराने समय को याद करते हैं कि late NIGHT thoughts में कि आपको वो किस तरीके से कडल करते थे या किस तरीके से आपके साथ वो थोड़े से जो नॉटी मोमेंट्स उनके होते हैं वो चीज़ वो करते थे। तो इसकी वजह से आप दोनों के बीच में जो भी आ, कह सकते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ हो या फिर आ, जो अच्छी स्वीट मेमोरीज थी उसको वो जो है याद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नेव ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है। तो नेव ऑफ वॉन्ड्स जो है वो जो एक न्यू अपॉर्चुनिटी चाहते हैं आपके साथ, फिर से एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन वो जानते हैं कि आप उन्हें मौका नहीं देंगी या देंगे, तो सेकंड चांस वो आपके साथ चाहते हैं। वो सारी चीज़ों को याद करते हैं, किस तरीके से जो है वो आपके साथ किसिंग या निबलिंग करते थे, आपको किस तरीके से केयर करते थे और आपके जो भी कुछ इंटीमेट मोमेंट होंगे उसको भी वो याद करते हैं, जो वो पैशन इग्नाइट करते थे और उस तरीके की केमिस्ट्री को वो जो है मिस करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। तो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है वो विक्ट्री को दिखाती है, सक्सेस को दिखाती है। तो आप लोगों के बीच में इस तरीके की एनर्जी रहे कि वो चाहते हैं कि आपके साथ वो इस मतलब जो आगे की ज़िंदगी है वो उसमें आप आ पाएँ। तो आपकी ज़िंदगी में वो एक महत्वपूर्ण हिस्सा बनना चाहते हैं जिससे उनको ये लगे कि हाँ मैं भी इम्पोर्टेंट हूँ। क्योंकि यहाँ पे रैबिट और डव मैं दोनों ही देख रही हूँ। तो रैबिट जो है वो इंटीमेसी लेवल को दिखाता है, लेकिन डव जो है वो पीसफुलनेस को भी दिखाता है। तो दोनों ही चीज़ें वो चाहते हैं, पैशन भी चाहते हैं और पीसफुलनेस भी चाहते हैं कि जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ है वो क्रिएट नहीं होना चाहिए था, या कोई भी ऐसी चीज़ उन्होंने कही होगी या और लोगों ने इस तरीके की चीज़ें कर दी होंगी जिसकी वजह से इस तरीके की आ, कह सकते हैं कि दुश्मनी टाइप सी हो गई है और उस चीज़ को वो रिजॉल्व करना चाहते हैं आपके साथ। नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है। तो फाइव ऑफ पेंटिकल्स की यही एनर्जी है कि वो आपको सोलफुल किस करना चाहते हैं, आ, अपना बनाना चाहते हैं, मेकअप सेक्स करना चाहते हैं, पीछे जो है अच्छे तरीके से आपको ट्रीट करना चाहते हैं, वाइन एंड डाइन करना चाहते हैं, एक अच्छा एनवायरनमेंट में म्यूजिक बजता रहे, इस तरीके की एनर्जी देना चाहते हैं, गिफ्ट्स या सरप्राइजेस देना चाहते हैं, फ्लावर्स देना चाहते हैं आपको कि ज़िंदगी में उन्होंने जो खोया है उसको वो फिर से पाना चाहते हैं। इस तरीके की एनर्जी है कि उन्हें ऐसा लगा अकेलापन, जैसे मैंने कहा शुरुआत में भी अकेलापन उन्हें लगा कि मैंने कुछ इम्पोर्टेंट या प्रेशियस खो दिया है, इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ चैलिसेस आई है, तो नाइट ऑफ चैलिसेस वही चीज़ है कि ऑफर देना चाहते हैं, आपके साथ न्यू बिगनिंग को स्टार्ट करना चाहते हैं, आपको ऑफर देना चाहते हैं कि एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट हो पाए, आपके साथ एक रोमांटिक रिलेशनशिप में वो फिर से आ पाए, आपको जो है वाटर में देखना चाहते हैं, किसी भी ऐसे एरिया में देखना चाहते हैं कि वहाँ पे आपसे बात कर सके, लेकिन आप जो हैं उन्हें शायद ना मिलें। और ये भी हो सकता है कि आपने जिस तरीके से पूरी तरीके से कट ऑफ किया है तो वो जो चीज़ है वो उन्हें बहुत चुभती होगी, इस तरीके की एनर्जी आ रही है। चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ सेंशुअल मैसेजेस कि वो आपके साथ करना क्या चाहते हैं। तो पहला आ रहा है I want to kiss you in public, throw me against the wall, touching erotic zone, dress sexy for me, pillow queen, soar walk, boobs, the proof that men can focus on two things at once, I love smelling your scent on my bed, I want you in the worst way, your taste, scent, feel of your skin next to mine, I want it all tonight. तो यहाँ पर जो है, यहाँ पे आपके एक्स जो हैं, जो ये पर्सन है वो आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। आपके एक्स की जो फीलिंग्स हैं उसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है I want to kiss you until you say leave me. Nothing is more dangerous than a woman with a beautiful mind that isn't afraid to say let's play baby. I just wanna throw you on kitchen table and tell you I am dinner for you. I am gonna make you scream again. Intimate sensual love. Arousing you arouses me. Your clothes would lo- look nice on my bedroom floor. Deep, gentle, slow love. We had to have been lovers in a past life. Let's make love in a car. Tonight I am going to be inside of you. तो उनके जो desires हैं वो उसी तरीके के हैं कि आपके साथ जो है वो पेनिट्रेशन कर पाएँ और उस तरीके की जो रोमांटिक सिचुएशन थी ऑलरेडी आप लोगों के साथ, जो कडलिंग थी या जो भी आप लोगों की स्वीट मेमोरीज थी, उसमें वो दोबारा आना चाहते हैं। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
यहाँ मैं चार्म्स को सेट कर देती हूँ। तो एक गन विद द रोजेज आई है, थर्ड आई चक्रा आया है, मेपल लीफ आई है, फ्लावर आया है, टेडी बियर आया है और एंजल का फेदर आया है। तो यहाँ पर पहला चार्म आया है गन विद द रोजेज आई है। तो यहाँ पर वो हो सकता है जस्टिस से, मतलब जस्टिस लीगल फील्ड से बिलोंग करते हो, जहाँ पे भी वेपन्स जो हैं लीगली तौर पे जो है यूज़ होते हों। तो हो सकता है ये किसी law department, police department, IB, military defence, इस तरीके की चीज़ में काम करते हों। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे थर्ड आई चक्रा है, तो उनको पता है कि उन्होंने क्या गलती की है और उसकी वजह से उनको सद्बुद्धि तो आई है, लेकिन अब ये आपके ऊपर है कि आप उनके साथ आगे जाना चाहती हैं या नहीं जाना चाहती, क्योंकि एनर्जी तो इसी तरीके की कि वो आपके साथ न्यू बिगनिंग को स्टार्ट करना चाहते हैं, आपसे वो सेकंड चांस चाहते हैं। अब आपको देना है या नहीं देना ये आपके ऊपर है। नेक्स्ट आ रहा है मेपल लीफ आई है, तो ऑटम सीजन पे लड़ाई हो, हुई होगी, या फिर कनाडा में अगर आप हैं ऑलरेडी या ये पर्सन कनाडा में है, तो इस तरीके की चीज़ हो सकती है कि आप यहाँ पे हैं वो कनाडा में है, या वो कनाडा में है आप यहाँ पे हैं, कुछ इस तरीके की चीज़ हो सकती है। सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर फ्लावर आया है, तो हो सकता है आप लोगों ने एक दूसरे को फ्लावर्स दिए हो, परफ्यूम दिया हो, जिसकी वजह से आप लोगों की बॉन्डिंग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनी होगी और आप दोनों को ही ऐसा लगा होगा कि ये एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट में चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टेडी बियर आया है, तो टेडी बियर जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आप दोनों की जो रिलेशनशिप था वो एक इनोसेंस पे बेस था। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर फीलिंग्स नहीं थी या आ, कह सकते हैं इनोसेंस नहीं थी या केयर नहीं थी थी, लेकिन उसके बावजूद कुछ गड़बड़ हुआ है या उन्होंने झूठ बोला है आपसे या उन्होंने और लोगों को आने दिया है अपनी लाइफ में, जिसकी वजह से ये सब हुआ है। और नेक्स्ट आ रहा है एंजल का फेदर आया है, तो प्रोटेक्शन है, आप प्रोटेक्टेड हैं, आपको डरने की जरूरत नहीं है। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ट्रिपल टू को चूज किया है या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन के, जिसके बारे में भी आप सोच रहे हैं, उनके late night thoughts आपके बारे में क्या है। हमारे पास शेयरिंग, नेक्स्ट आ रहा है travelling, guidance, trust and courage. उम्मीद है आपको सभी कार्ड अच्छे से दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपके क्रश हो सकते हैं या फिर कोई पर्सन आप में इंटरेस्टेड है, क्योंकि यहाँ पे शेयरिंग का कार्ड आया है, तो शेयरिंग जो है आप आपके दोस्त हो सकते हैं जिससे आप शेयर करते हैं अपनी बातें, अपनी इच्छाएं या जो भी आपकी विजन हो आपके कैरियर के तरफ या आपकी ज़िंदगी की तरफ, तो वो पर्सन जो है वो आपको अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। हो सकता है अगर आप एक मेल हैं तो ये फीमेल को ज्वेलरी पहनना बहुत ज़्यादा पसंद हो, अपने आप को अप टू डेट रखना बहुत ज़्यादा पसंद हो, गोल्ड की ज्वेलरी हो सकती है या फिर आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी हो सकती है। अगर आप एक फीमेल हैं तो मेल की तरफ अगर आप देख रही हैं या मेल के लिए देख रही हैं तो ये पर्सन जो हैं उनको अपने आप को वेल ग्रूम रखना बहुत ज़्यादा पसंद होगा, सूटेड बूटेड रहना पसंद होता करते होंगे, बालों में हेयर जेल लगाना या उसको सही तरीके से फोटोग्राफी का शौक हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जी नज़र आ रही है। आप जानते हैं इन्हें, हो सकता है ज़रूरी नहीं है कि आपका रिलेशनशिप हो, लेकिन ये पर्सन जो है वो आपको एक पोटेंशियल सूटर की तरीके से देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ट्रैवलिंग कार्ड आया है तो एट नंबर आया है, एट ऑफ कप्स वाली एनर्जी है। ट्रैवलिंग जो है हो सकता है आप दोनों ट्रैवलिंग टाइम पे एक दूसरे को मिले हों या फिर जो है आपके सोल पाथ में या ये सोल ट्राइब आपकी हो सकती है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में अफेक्शन हो। ऑलरेडी एक रिलेशनशिप नहीं है लेकिन अफेक्शन है, एक लगाव है जिसकी वजह से आप एक दूसरे की बात भी सुनते होंगे। दूसरी चीज़ ये भी हो सकती है कि ट्रैवलिंग टाइम पीरियड पे आप लोग मिले हों या फिर ये भी हो सकता है कि आप दोनों ने आ, कुछ समय बिताया हो। जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल है कि कंपनी में आपको एक्स वाई जेड जगह पर जो है सेमिनार को अटेंड करने को कहा गया है तो आप दोनों उस समय मिल गए हो, तो इस तरीके का जो अट्रैक्शन है या कह सकते हैं केमिस्ट्री या लगाव जो है वो वहाँ से स्टार्ट हुआ होगा। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है तो गाइडेंस है, यहाँ पे टीम वर्क है। हो सकता है ये आपके ऑफिस में काम करते हो अगर आप ऑफिस में काम कर रहे हैं, और अगर आप कॉलेज यूनिवर्सिटी या आ, कहीं पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ पे जो है एनुअल फेस्ट होता हो या कोई इवेंट होता हो जहाँ पर आप लोगों ने मिलकर काम किया हो तो वहाँ पर ये पर्सन हो सकते हैं। तो इस तरीके की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि आप अपनी ज़िंदगी में ग्रोथ कर रहे हैं, एक्सपेंशन कर रहे हैं, स्पिरिट जो है वो आपको हेल्प कर रही है, लेकिन उसके बावजूद जो है ये पर्सन आपको हमेशा सपोर्ट करते होंगे। आपको ऐसा लगता होगा कि ये पर्सन मुझे सपोर्ट करेगा। नेक्स्ट आ रहा है ट्रस्ट आ रहा है, तो ट्रस्ट जो है वो आप पे ट्रस्ट करते हैं, अपने आप पे ट्रस्ट करते हैं और ईश्वर पे भी ट्रस्ट करते हैं। तो एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, स्पिरिचुअल पर्सन है। अब आप जानते होंगे कि स्पिरिचुअल पर्सन है ये, कि जो भी व्यक्ति है वो स्पिरिचुअल है, जिसके late night thoughts आप जानना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है करेज आ रहा है, तो करेज जो है वो स्ट्रेंथ को दिखाता है, लियो एनर्जी है। आ, उनका जो नेचर है ऊपर से वो बहुत ज़्यादा सख्त जान दिखते होंगे, लेकिन अंदर से जो है वो बहुत ज़्यादा कोमल है। अब उसके अलग-अलग रीज़न हो सकते हैं कि चाइल्डहुड ट्रॉमा उन्होंने देखा हो, कि चाइल्डहुड में कुछ इस तरीके की सिचुएशन रही हो उनके मन में, या वो उन्होंने अपने आप को इंट्रोवर्ट बना लिया हो, अपने इमोशंस को ना दिखाते हो, अपने आप को प्रोटेक्ट रखना पसंद करते हो, इस तरीके की एनर्जी आ रही है। तो ये सारी चीज़ें जिस पर्सन में है वो पर्सन जो है आपके बारे में सोचता है, और मुझे यहाँ पे फ्रेंड या क्रश ही नज़र आ रहा है। चलिए देखते हैं वो आपके बारे में late night thoughts उनके क्या हैं। तो पहला कार्ड आ रहा है नाइन ऑफ कप्स, आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं।
क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, तो आप थोड़ी सी फायरी टेम्परामेंट की हो सकती हैं या स्ट्रिक्ट हो सकती हैं, जिससे वो थोड़े से डरते भी हों। नेक्स्ट आ रहा है two of chalices, two of cups की एनर्जी, आपको सोलमेट मानते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, तो आपके साथ मूवमेंट जो है माइग्रेट करना चाहते हैं, जिंदगी में जो है आगे बढ़ना चाहते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो आपकी जो फायरी टेम्परामेंट है, क्वीन ऑफ सॉर्ड्स भी आया है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स भी आया है, तो ये जो फायरी टेम्परामेंट है, आ, थोड़ा सा स्ट्रिक्ट नेचर है, उसके थ्रू थोड़ा सा डरते हैं, लेकिन आपको वो मतलब एक तरीके से फीलिंग्स हैं और यहाँ पे रोमांटिक फीलिंग्स हैं उनके मन में। तो यहाँ पे पहला कार्ड आया नाइन ऑफ चैलिसेस आया है, आपको विश फुलफिलमेंट की तरीके से देखते हैं कि अगर आप एक फीमेल हैं, मेल अगर आप में इंटरेस्टेड हैं, तो वो जो है चेक बॉक्सेस को टिक कर पाते हैं कि आपके अंदर ये है, ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये चीज़ है, तो वो जो है डिनाई नहीं कर पाते हैं। आपकी ब्यूटीफुल स्किन की तरफ वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड होंगे, आपकी ब्यूटीफुल फेस की तरफ अट्रैक्टेड होंगे, और उससे भी ज़्यादा जो है आपका माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा शार्प है, या कह सकते हैं कि आप मल्टी टास्किंग में या मल्टी फैसेटेड पर्सन होंगे जो बिजनेस भी संभालता है, घर भी संभालता है और जॉब भी करता है। तो इस तरीके की एनर्जी जो है वो यहाँ पर आ रही है और आपको वो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट और रिस्पेक्ट करते होंगे। तो यहाँ पे late NIGHTS thoughts में उनके यही है कि आपसे वो बातचीत करना चाहते हैं। हो सकता है आप कम्युनिकेशन में ना हो इस समय, ज़रूरी नहीं है सभी लोगों के लिए रेजोनेट करे, लेकिन आपकी वो जो स्ट्रेंथफुल या कह सकते हैं स्ट्रिक्टनेस वाली जो एनर्जी है उसको थोड़ा सा डाउन करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो आपसे थोड़ा सा डरते हैं। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी, वही चीज़ है कि क्वीन ऑफ सॉर्ड्स जो है कट ऑफ करने में ज़्यादा बिलीव करती है, या तो सही या गलत कट ऑफ। तो वो सेकंड चांस, या कई लोग जैसे होते हैं कि इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं या गलतियां करते हैं। कुछ लोग होते हैं कि आ, गलतियां करने में बिलीव नहीं करते हैं, परफेक्शनिस्ट वाले पर्सन होते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है गलतियों पे गलतियां, गलतियों पे गलतियां करते रहते हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि उन्हें माफ़ कर देना चाहिए, लेकिन अगर आप थोड़ी सी सॉफ्टर अप्रोच उनके साथ लगा सकती हैं तो बेहतर रहेगा। तो ये चीज़ है, क्योंकि उनके मन में आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स है, ऐसा नहीं है कि वो आपको कुछ नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन आपके जो स्ट्रिक्टनेस है, या जैसे कि मैंने कहा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं परफेक्शनिज्म है, उससे वो थोड़ा सा डरते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ चैलिसेस का कार्ड आया है, तो टू ऑफ चैलिसेस जो है वो सोलमेट का कार्ड है, वो आपको किस करना चाहते हैं, निबलिंग करना चाहते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग यहाँ पे दिख रही है, पेनिट्रेशन दिख रही है, और बहुत ज़्यादा जो है आ, आपके साथ कह सकते हैं कि आ, आपको सेटिस्फाई करना चाहते हैं, फिजिकल सेटिस्फाई नहीं, सोलफुल सेटिस्फैक्शन वो देना चाहते हैं कि आपको ऐसा फील हो कि वो आपसे love करते हैं। तो वो जो लविंग थिंग है वो शायद वो इमोशंस में एक्सप्रेस नहीं कर पाते होंगे, लेकिन वो इस एक्ट में आकर आपके साथ करना चाहते हैं। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको इस एक्ट में आना है क्योंकि उनका love जो है वो इस तरीके का है, लेकिन अगर वो आपके तरफ सही अप्रोच लगाते हैं तो आप उनके साथ आगे जा सकती हैं। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। तो सिक्स ऑफ सॉर्ड्स वही चीज़ है कि माइग्रेशन वाली चीज़ है, आपके साथ वो कम्युनिकेशन करके, क्योंकि उन्हें डर लगता है आपसे, आ, मतलब ये एक नेगेटिव सेंस में नहीं है, कई लोग स्ट्रिक्ट होते हैं तो उनकी ऑरा इस तरीके का होती है कि अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया तो शायद सीधे थप्पड़ ही पड़ जाए, तो कुछ इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे मुझे दिख रही है। तो वो जो है आपसे love करते हैं, आपके ज़िंदगी में आना चाहते हैं और सही तरीके से आना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि गलत तरीके से आए या फिर जो है सिर्फ प्लेयर एनर्जी में है, ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। पूरी तरीके से जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहते हैं, love करना चाहते हैं। यहाँ पे पेनिट्रेशन भी है, लेकिन वही चीज़ जो डर है उससे माइग्रेशन करना चाहते हैं। तो उनकी इच्छा है कि वो आपको कहीं दूर ले जाकर बता पाएं कि उनके मन में आपके लिए किस तरीके की इच्छाएं हैं। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। तो क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है फायरी टेम्परामेंट है, सेक्सीनेस है, प्रैक्टिकल अप्रोच है, जिसकी वजह से उनको ऐसा लगता होगा कि उनकी इच्छा है, वो होगा नहीं होगा आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन वो आपको अनड्रेस होते हुए देखना चाहते हैं। वो पूरी तरीके से जो है बॉडी को निहारना चाहते हैं, टच करना चाहते हैं, किस करना चाहते हैं, जो भी उनके जो डीपर सेंशुअल desires होंगे, हैंडकफ्स को यूज़ करना चाहते हैं, पैशन को इग्नाइट करना चाहते हैं और आपके लिए भी जो है पैशन को और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं। तो इस तरीके की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। उनके बहुत ज़्यादा जो thoughts हैं वो आपके लिए इसी तरीके के हैं, लेकिन thoughts में भी आपका डर जो है कहीं ना कहीं कायम है कि मैं ऐसे सोच तो रहा हूँ या रही हूँ, लेकिन उसके बावजूद जो है ये पर्सन मेरे से कहीं दूर ना हो जाए। तो इस तरीके की एनर्जी है। तो पहला मैसेज आ रहा है thrusting, lip service with the love potion, bite marks. तो उनकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी तरीके से एडल्ट वाली हैं, लेकिन डरते हैं आपसे वो। नेक्स्ट आ रहा है please tease me, I love you for who you are but the D sure is a bonus. तो आप डी समझ सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है it's been a long day, I need one of those hugs that turn into six. I want to whisper in your ear how I have been craving for you. Sleeping princess, I am going to wake you up with me inside of you. My tongue can do a better job of teasing you than my words can. Fish net dress, तो वो जो है इस ड्रेस में आपको देखना चाहते हैं।
What flavour of my candy, strawberry, chocolate, mint and vanilla. तो वो जो है अपनी कैंडी का फ्लेवर आपसे पूछना चाहते हैं। Your wish is my command, I want to perform tantric sex with you which will heal our soul. I am master and I know how to make you please. I am not wearing inner wear today, let's make pleasure. तो उनकी इच्छाएं जो हैं वो इसी तरीके की हैं। नेक्स्ट आ रहा है golden shower, feel the warmth of my fluids drip down your chest. I can't stop loving you, I love our union. Be with someone who inspires you to be naughty. तो वो इस तरीके की चीजें चाहते हैं आपसे। I want to dedicate romantic song to you. Self pleasure, I want to watch you pleasure yourself. Do me a favour and get in my bed, cuddle me all night. तो वो जो है कडलिंग करना चाहते हैं आपके साथ, जो है एक क्वालिटी टाइम को स्पेंड करना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ मैं चार्म्स को सेट कर देती हूँ। तो यहाँ पर पहला चॉपर आया है, एक और जो है कटर आया है, एक मेडिकल इंस्ट्रूमेंट आया है, तो डॉक्टर हो सकते हैं, मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हो सकते हैं, सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक मेपल लीफ आई है। मेपल लीफ ऑटम सीजन को दिखाती है, या कनाडा भी हो सकता है, कनाडा से आप बिलोंग करते हो या इंडिया से बिलोंग करते हो, कनाडा में रह रहे हो, इस तरीके की चीज़ हो सकती है। सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा। यहाँ पे टेनिस का रैकेट आया, टीम वर्क जो है वो आपके साथ करना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं और आपको जो है सपोर्ट भी करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है ओम का, का चार्म आया है, तो स्पिरिचुअल पर्सन है, वो भी स्पिरिचुअल पर्सन है, आप भी स्पिरिचुअल पर्सन है। और यहाँ पे मून आया है, तो ये सारी जितनी भी फीलिंग्स हैं वो सारी हिडन है, पाइसिस एनर्जी है, उनकी अपनी ही ड्रीम्स, डे ड्रीम, इल्यूजन्स चलते रहते होंगे, जिसकी वजह से वो आपके बारे में सोचते रहते हैं। तो पाइल नंबर टू, ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.